ABP news आपको रखे आगे।
Corona Vaccine पर आपके सारे सवालों के जवाब देंगे खुद वैक्सीन तैयार करने वाले डॉक्टर। कैसे पहुंचेगी वैक्सीन और कितनी सुरक्षित है वैक्सीन, इन सारे सवालों के जवाब दे रहे हैं सीरम इंस्टीट्यूट के executive director doctor Suresh Jadhav.
कुछ ही दिनों की बात है जब आपके बाजुओं में कोविड-19 की वैक्सीन चुभाई जाएगी। कई तरह के सवाल जाहिर है आपके मन में उठ रहे होंगे, तो इन सवालों के जवाब के लिए हम इस वक्त मौजूद हैं पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के दफ्तर में, और मेरे साथ एक बड़े ही खास शख्स डॉक्टर Suresh Jadhav, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं SII के, वो मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब, आपका ABP news में स्वागत है। सबसे पहला सवाल तो यह है कि अब आप इंतजार कर रहे हैं ऑर्डर आने का सरकार की तरफ से, उसके बाद में आपके यहां से डिस्पैच होनी शुरू हो जाएंगी वैक्सीन्स। कितनी वैक्सीन्स इस वक्त तैयार हैं? और दूसरा अहम सवाल यह है कि उनके ट्रांसपोर्टेशन और स्टोरेज में किन किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है, क्या एहतियात बरते जाना जरूरी है?
जो कोविड की वैक्सीन हमने बनाई हुई है वो वैक्सीन जो हमारे EPI की बाकी वैक्सीन जो है, जो EPI programme में यूज़ की जाती है, उसी टाइप की वैक्सीन है जिसके लिए 2 से 8 डिग्री तक का टेम्परेचर लगता है। तो इसके लिए कोई ख़ास एहतियात हमको तो नहीं करनी है। जो हमारे पास में ऑलरेडी अरेंजमेंट्स है, हमारी कोल्ड वैन्स है, उसमें से वैक्सीन जाएगी डिपो तक, या जहाँ भी हमको गवर्नमेंट बताएंगी कहाँ पे ये पहुँचाना है वहाँ पे हम पहुँचाने का काम करेंगे।
ये वैक्सीन्स जो है वो ख़राब ना हो, उनकी इफेक्टिवनेस बरकरार रहे, इसके लिए उनके स्टोरेज के लिए किस तरह के प्रिकॉशंस जरूरी होंगे, जिन जिन सेंटर्स में इनको स्टोर किया जाएगा, जहां पर इन वैक्सीन्स को एडमिनिस्टर किया जाएगा?
तो जैसा मैंने आपको पहले बोला है कि जहाँ EPI vaccine जो है उसके लिए 2 से 8 डिग्री का जो स्टोरेज है वो हर जगह मौजूद है। मतलब हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर तालुका प्लेस में इनकी वैक्सीन रखने की ऑलरेडी अरेंजमेंट की हुई है। इससे ज़्यादा गवर्नमेंट ने भी थोड़ी सी कैपेसिटी उनकी बढ़ाई हुई है जिसमें ये वैक्सीन आराम से स्टोर हो सकती है, जिसके लिए पूरा एक्सपीरियंस और अनुभव जो लोग वहाँ पे काम करते हैं उनको है।
अच्छा, लोगों को समझाने के लिए सरल शब्दों में बताइए कि ये वैक्सीन आपके शरीर में किस तरह से काम करेगी कोविड-19 से प्रोटेक्शन के लिए।
हाँ, ये वैक्सीन देने के बाद में आपके शरीर में कोविड-19 के जो जीवाणु है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ तैयार होती है और वो एंटीबॉडीज़ रहेगी, और ये एंटीबॉडीज़ यदि आपको इन्फेक्शन हो गया तो उसके ऊपर इमीडिएटली एक्ट करके वो डिसीज़ होने से आपको बचाएगी।
ऐसा कई बार हो सकता है कि आपके शरीर में जो एंटीबॉडीज़ हुई है उसका परसेंटेज आपके इंडिविजुअल बॉडी जो रिएक्ट करती है ये एंटीजन्स को, वो कम ज़्यादा हो सकता है। मगर आपको खूब ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया तो आपको इन्फेक्शन शायद 1-2% लोगों को हो सकता है और उसकी जो सीवियरिटी है वो बहुत कम रहेगी। उससे आपको मतलब जो नॉर्मल कोरोना होने के बाद में जो तकलीफ होती है उससे आप बच पाओगे।
अच्छा, ये जो वैक्सीन है ये 2 डोजेस में दी जानी है, तो थोड़ा सा ये बताएंगे कि ये 2 डोजेस में क्यों दी जा रही है? पहले डोज दिए जाने का क्या मतलब है और दूसरा डोज जो दिया जाएगा उसका क्या असर होगा?
आप कोई भी वैक्सीन ले लीजिए कि ये जो हम देते हैं बचपन में, PCG vaccine छोड़ के जो एक ही बार देते हैं बच्चे को, जो पहले दिन ही दी जाती है उसके जन्म के बाद में, और बाकी की जितनी वैक्सीन है, DPT vaccine है या हेपेटाइटिस बी वैक्सीन है, न्यूमोकोकल वैक्सीन है, इनके 3-3 डोज देते हैं। ये 3 डोज इसलिए देते हैं कि जो पहला डोज देता है उससे प्राइमरी रिस्पॉन्स आता है, दूसरे डोज से वो और ज़्यादा बढ़ता है, और तीसरे डोज से जो रिस्पॉन्स आता है वो ज़्यादा बढ़ के वो ज़्यादा टाइम तक उसका इफेक्ट रहता है। आपने यदि एक ही डोज दिया तो उससे जो रिस्पॉन्स आता है वो कम आएगा और थोड़े टाइम में वो कम भी हो सकता है, पूरे तरह से जा भी सकता है। और वो हमको यदि शरीर में ज़्यादा दिन तक उसकी प्रतिकार क्षमता रखने की है तो उसके लिए वो 2 या 3 डोज देने की ज़रूरत पड़ती है। और जैसे आप क्लिनिकल ट्रायल करते हो उसमें से आपको पता चलता है कि एक डोज देने के बाद में क्या रिस्पॉन्स आया, 2 डोज देने के बाद में क्या आया, कितने दिन उसकी परिणामकारकता आपको दिखी है, ये सब सोच के फिर वो डिसाइड करते हैं कि कितने दिन 2 डोज देना चाहिए, 3 डोज देना चाहिए, और उसका प्रतिकार क्षमता कितने दिन तक रहेगी।
ये चूंकि वैक्सीन बड़ी ही तेज गति से, तेज रफ्तार से तैयार की गई है, कई बार वैक्सीन को बनाए जाने में, नई वैक्सीन बनाए जाने में सालों साल का वक्त लग जाता है। ये बहुत ही कुछ महीनों में तैयार कर लिया गया है इसको। तो ये बताइए कि इसके क्या कुछ साइड इफेक्ट्स भी देखने मिलेंगे और अगर साइड इफेक्ट्स होंगे तो किस तरह के साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं?
साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, नहीं हो गया ऐसे तो मैं नहीं बोलूँगा, मगर ये अभी तक जो डेटा हमारे पास में अवेलेबल है 9 महीने का, उसमें ये साइड इफ़ेक्ट अभी दिखे नहीं है। मगर ये जो लोग हैं ये क्लिनिकल ट्रायल में बने रहेंगे, इनके ऊपर 2-3 साल तक इनको ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा, उनकी मंथली जांच होगी, 2 मंथली जांच होगी, और उसके बाद में हम डेफिनेटली कह सकते हैं कि इससे कुछ होता है या नहीं होता है।
जी ठीक। डॉक्टर जाधव, आपने हमसे बातचीत की, हमारे तमाम सवालों के जवाब दिए, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
नहीं, नमस्ते।
कैमरामैन मनोज जायसवाल के साथ जितेंद्र दीक्षित, ABP news, Pune.
ABP news आपको रखे आगे।